नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Welcome back to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। एक बड़ी खबर, एक बड़ी अपडेट आ रही है ctet की तरफ से। यहाँ पे देख सकते हैं कि बिहार में जितने भी आ, सेंटर बनाया गया था, लगभग लगभग सेंटर फुल हो गया है। बिहार में कुछ दो लाख कुछ सीटें दिए गए थे, वो सारे के सारे सीट फुल हो गए हैं। यहाँ पे देख सकते हैं 8वें दिन में सीटें भरी, अब दूसरे राज्य का विकल्प। निर्धारित संख्या फुल होने पर फॉर्म भरने वाले अभ्यर्थी हो रहे हैं हलकान, यानी कि जो अभ्यर्थी फॉर्म भरने के लिए सोच रहे थे अब वो लेट हो रहे हैं, अब उनको अदर स्टेट जाना पड़ेगा। अगर सीबीएसई के द्वारा सीट बढ़ाया जाता है तो अच्छी बात है, नहीं तो थोड़ा सा विलम्ब हो सकता है। अगर अदर स्टेट भी आपको फुल हो जाएगा तो फिर आप वंचित हो सकते हैं। आपके पास अब यही विकल्प है कि या तो दूसरे स्टेट की ओर रुख कीजिए या फिर सीबीएसई से मांग कीजिए कि सीट को और बढ़ाया जाए बिहार के सीटों को। फॉर्म भरने से पहले जिलावार अभ्यर्थियों की संख्या की गई है निर्धारित। 25 नवंबर तक भरा जाएगा फॉर्म। दिसंबर जनवरी माह में होगी परीक्षा। बिहार में 4 लाख अभ्यर्थियों को फॉर्म भरने की संभावना। पिछले बार 4 लाख भरे थे, इस बार 2.5 लाख मात्र सीट ही दिया गया था, जबकि इस बार 5 लाख से ऊपर का आवेदन आने वाला है। ये खबर मुजफ्फरपुर से सबके आ रही है, हिंदुस्तान पेपर में इसे प्रकाशित किया गया है। कहा जा रहा है कि फॉर्म भरने की प्रक्रिया शुरू होने के 8वें दिन ही सूबे के सभी जिलों में ctet के लिए निर्धारित सीटें भर गई हैं। आवेदन कर रहे अभ्यर्थियों को बिहार के किसी भी जिले के परीक्षा केंद्र का विकल्प नहीं दिख रहा है। उन्हें फॉर्म भरने के दौरान दूसरे राज्य में केंद्र का विकल्प दिख रहा है। इस बार ctet के फॉर्म भरने से पहले ही जिलावार अभ्यर्थियों की संख्या निर्धारित कर दी है। मुजफ्फरपुर समेत सूबे के सभी जिलों में 8 दिन में ही निर्धारित संख्या फुल हो जाने से अब फॉर्म भरने वाले अभ्यर्थी हलकान हैं। इससे आक्रोशित अभ्यर्थियों ने परीक्षा केंद्र बढ़ाने की मांग की है। अभ्यर्थियों ने कहा है कि सूबे के बाहर केंद्र बनाकर परीक्षार्थियों का परेशानी किया जा रहा है, परेशान किया जा रहा है। सीबीएसई की ओर से सोलहवां ctet दिसंबर जनवरी माह में होना है। इसके लिए परीक्षा फॉर्म भरने की प्रक्रिया 31 अक्टूबर से शुरू है। सीबीएसई की ओर से 25 नवंबर तक फॉर्म भरने की तिथि निर्धारित की गई है, लेकिन अभी ही सूबे के सभी जिलों में सीट फुल हो गए हैं। इस बार पूरे देश में ctet के लिए सभी राज्यों के परीक्षा केंद्रों पर परीक्षार्थियों की संख्या पहले ही निर्धारित कर दी गई है। इस बार सीबीएसई पहले आओ पहले पाओ के आधार पर परीक्षा केंद्र दे रहा है। सूबे के 7 जिलों में बना है केंद्र। मुजफ्फरपुर में बारह हज़ार अठारह सीटें निर्धारित हैं। बिहार में इस बार 7 जिलों में परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। इसमें से पटना, मुजफ्फरपुर, गया, दरभंगा, आरा, भागलपुर, समस्तीपुर जिला शामिल है। इस बार सूबे में दो लाख चौवालीस हज़ार दो सौ चौरासी परीक्षार्थी बैठने की क्षमता निर्धारित की गई है। पटना में एक लाख छिहत्तर हज़ार चार सौ उनचालीस है, तो मुजफ्फरपुर में बारह हज़ार अट्ठारह, दरभंगा में बारह हज़ार अट्ठारह, समस्तीपुर में चार हज़ार तीन सौ सत्तर, आरा में आठ हज़ार सात सौ चालीस, भागलपुर में सत्रह पाँच एट नाइन तो गया में तेरह एक दस परीक्षार्थी की संख्या निर्धारित की गई है। लेकिन फॉर्म भरने की प्रक्रिया शुरू होने शुरू होने के आठवें दिन ही बिहार के सारे परीक्षा केंद्र परीक्षार्थी की बैठने की क्षमता फुल हो चुकी है। अब परीक्षार्थी के सामने दूसरे राज्य के परीक्षा केंद्र को देने का विकल्प आ रहा है, जिससे अभ्यर्थी परेशान हैं और फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं। तो हम आपको यही सलाह देंगे, या तो जल्दी से जल्दी बिहार के नज़दीक वाले जो अदर स्टेट के ज़िले हैं उसमें आप भर लीजिए, अन्यथा थोड़ा सा वेट कर लीजिए। हो सके सीबीएसई वाले कुछ सीटें आपको बढ़ा दें तो आपको फ़ायदा होगा। तो एक छोटा सा अपडेट हमने आपको दिया दोस्तों। इसी तरह का और भी अपडेट पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर बने रहें। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।